नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Mumbai से। Mumbai पुलिस ने kangana ranaut और उनकी बहन रंगोली दोनों को तीसरी बार समन भेजा है। Mumbai पुलिस ने यह कहा है कि 23 और 24 नवंबर को उन्हें बांद्रा थाने में पेश होना है। आपने देखा है जिस तरीके से Maharashtra सरकार उन लोगों को टारगेट कर रही है जो सरकार की आलोचना कर रहे हैं, Mumbai पुलिस उन सभी लोगों पर कार्रवाई करने में जुटी हुई है जो पिछले दिनों उद्धव सरकार को चुनौती दे रहे थे या फिर तीखी टिप्पणी आलोचना सरकार की की थी, उन सभी पर गाज गिर रही है। लगातार Mumbai पुलिस उन सभी को टारगेट कर रही है। उद्धव सरकार इसी मामले में जुटी हुई है कि किसने सरकार की आलोचना की है और उसको किस तरीके से सबक सिखाया जाए। पहले ऑफिस तोड़ा गया, उसके बाद किस तरीके से परेशान करने के लिए समन पर समन भेजा जा रहा है। अभी भी वो अपने भाई के शादी में हिमाचल में है और जिसके वजह से दो बार समन का उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भाई की शादी की वजह से वो Mumbai नहीं आ सकती हैं, पूछताछ के लिए वो 15 नवंबर के बाद आएंगे और इसीलिए तीसरी बार उन्हें ये समन भेजा गया है। और आपने देखा इसके साथ ही अर्नब गोस्वामी के साथ जो कुछ भी हुआ है, किस तरीके से उनको अवैध तरीके से गिरफ्तार किया गया, जमानत उनको नहीं दी गई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से उनको जमानत मिली, लेकिन उसके बाद भी उनको नोटिस पर नोटिस भेजा जा रहा है। 10 लाख का बॉन्ड साइन कराया जा रहा है ताकि वो फिर से सरकार की आलोचना ना कर सकें। अब ये जो पूरा मामला है ये सिर्फ इसीलिए है क्योंकि बॉलीवुड की बॉलीवुड में जो ड्रग्स कनेक्शन सामने आ रहा है उसको लेकर इन लोगों ने खुलेआम बात की थी और बॉलीवुड के जो राज थे उसका खुलासा kangana ranaut ने किया था। अब इसीलिए कहा जा रहा है कि बॉलीवुड को बदनाम किया जा रहा है, बॉलीवुड में नेपोटिज्म और जो ड्रग्स हैं इन सब को लेकर kangana ranaut ने बयान दिए हैं, ट्वीट किए हैं, जिससे बॉलीवुड बदनाम हुआ है। और दूसरी चीज़ भी ये कही जा रही है, जिन्होंने जिन्होंने शिकायत की है उनका ये कहना है कि kangana ranaut और उनकी बहन लोगों को आपस में लड़ा रही हैं, हिंदू मुस्लिम कर रही हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है वह, वो है ये देखने वाली कि हिंदू मुस्लिम कौन कर रहा है। Congress तुष्टिकरण की राजनीति सालों से करती आई है, देश का विभाजन इसी नाम पर हुआ, हिंदू और मुस्लिम के नाम पर, और प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू बने। तो Congress हिंदू मुस्लिम करती आई है जिसकी वहां पर सरकार है। शरद पवार वो तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, सबको पता है। शिवसेना की अगर हम बात करें तो बाला साहब ठाकरे वो हिंदुत्व की बात करते थे। संजय राउत जो आज ये कह रहे हैं कि kangana ranaut हिंदू मुस्लिम कर रही हैं, वो खुद हिंदू मुस्लिम करते थे। उनका ये कहना था कि मुस्लिम जो है उनको वोटिंग राइट नहीं होना चाहिए। Mumbai पुलिस किस तरीके से तुष्टिकरण की राजनीति करती है, आपने देखा कोरोना काल में किस तरीके से उनको छूट दी गई। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं Maharashtra में जो हिंदू मुस्लिम वो खुद कर रहे हैं, सरकार खुद हिंदू मुस्लिम कर रही है, कभी आरक्षण के नाम पर, कभी किसी के नाम पर तुष्टिकरण की राजनीति वो खुद कर रही है। और kangana ranaut को टारगेट करने के लिए इस तरीके से उनको परेशान करने के लिए ये एफआईआर दर्ज की गई थी। और जिसने ये एफआईआर दर्ज की है वो सिर्फ और सिर्फ kangana ranaut को इसलिए सबक सिखाना चाहते हैं क्योंकि kangana ranaut ने बॉलीवुड के खिलाफ बोला है। तो आप समझ सकते हैं कि शक्तियां कौन हैं, इसके पीछे वाली जो शक्तियां हैं वो कौन हैं, क्यों kangana ranaut को टारगेट किया जा रहा है। सिर्फ इसलिए क्योंकि बॉलीवुड के बारे में उन्होंने बोली है और बॉलीवुड इस वजह से बदनाम हुआ है। रिपब्लिक टीवी के editor in chief Arnab Goswami के बाद अब बारी आई है बॉलीवुड अभिनेत्री kangana ranaut की। kangana और उनकी बहन Rangoli chaldel को Mumbai पुलिस ने समन भेजा है और उन्हें 23-24 से पहले बांद्रा पुलिस के सामने पेश होने को कहा गया है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो kangana ranaut और Rangoli chaldel को पुलिस द्वारा समन जो भेजा गया है उसमें उन्हें 23-24 नवंबर से पहले बांद्रा पुलिस के सामने पेश होने की बात कही गई है। ये समन उन्हें सोशल मीडिया पर दो समुदायों के बीच सांप्रदायिक तनाव फैलाने के लिए किए गए आपत्तिजनक टिप्पणियों पर भेजा गया है। जबकि पूरे दिन अगर हम देखें तो किस तरीके की टिप्पणी Congress के नेताओं की तरफ से और शिवसेना के जो कार्यकर्ता हैं उनके तरफ से की जाती है, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। Mumbai में कई ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जिस पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। आपने देखा कि ओवैसी का जो भाई हैं उनने किस तरीके से बयान दिया था और आपने देखा था कि Maharashtra में ही वारिस पठान ने बयान दिया था कि 100 करोड़ पर 15 करोड़ भारी हैं, लेकिन आज तक उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। Mumbai पुलिस उनको क्यों नहीं समन भेजती, उनको क्यों गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है, उन पर क्यों कार्रवाई नहीं हो रही है? ये Maharashtra सरकार को भी जवाब देना होगा जनता को, क्योंकि तुष्टीकरण की राजनीति Maharashtra सरकार कर रही है, इसलिए उन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। और kangana ranaut और Rangoli chaldel को सिर्फ इसीलिए टारगेट किया जा रहा है क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत मामले में उन्होंने जिसकर, जिस तरीके से खुलकर बात की, सरकार की जो आलोचना की, उनका ऑफिस इसीलिए तोड़ा गया क्योंकि संजय राउत के बयान पर उन्होंने प्रतिक्रिया दी थी। संजय राउत को उन्होंने जो चुनौती दी, Uddhav Thackeray को जो उन्होंने चुनौती दी, इसीलिए उनको टारगेट किया जा रहा है। ये बात सबको समझ में आ रही है। kangana ranaut और उनकी बहन रंगोली पहले दो बार उनको समन भेजा गया है, मगर तब उन्होंने अपने घर में भाई की शादी होने का हवाला देकर पेश होने में असमर्थता जताई थी। उनके खिलाफ बांद्रा पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज हुई थी और जिन्होंने एफआईआर दर्ज की है काशिफ अली खान नाम है उनका, और उन्होंने अंधेरी कोर्ट में रंगोली और kangana के खिलाफ शिकायत दर्ज की थी। काशिफ ने धारा 121, धारा 121 ए, धारा 124 ए, धारा एक सौ तिरपन ए, धारा एक सौ तिरपन बी, दो सौ पंचानबे ए, दो सौ अट्ठानबे और 505 के तहत अपनी शिकायत दर्ज कराई है। काशिफ ने शिकायत में कहा है कि bollywood actress भारत के विभिन्न समुदायों, कानून और अधिकृत सरकारी नियमों का कोई सम्मान नहीं करती हैं। उन्हें जुडिशरी का मजाक भी उड़ाया है। उनका आरोप था कि kangana और उनकी बहन ने दो धर्मों के बीच सांप्रदायिक तनाव पैदा करने की कोशिश की है। इसी के साथ उनका ये भी कहना है कि kangana ranaut ने जिस तरीके से बॉलीवुड के बारे में चीज़ें रखी हैं सामने, उससे बॉलीवुड बदनाम हुआ है।
इसी के साथ उनका ये कहना था, जो याचिका उनके तरफ से दी गई थी कि kangana पिछले कुछ महीनों से लगातार बॉलीवुड को नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म का हब बताकर इसका अपमान कर रही हैं। अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर टीवी इंटरव्यू के जरिए वो हिंदू और मुस्लिम कलाकारों के बीच फूट डाल रही हैं। सैयद ने आके ये भी आरोप लगाया है कि उन्होंने बहुत सारे आपत्तिजनक ट्वीट किए हैं जो न सिर्फ धार्मिक भावनाओं को बल्कि इंडस्ट्री के कई कलीग्स की भावनाओं को भी आहत करते हैं। ये जिन्होंने सैयद ने जिन्होंने ये शिकायत की है उनके तरफ से कहा गया। तो आप समझ सकते हैं कि ये शिकायत क्यों दर्ज कराई गई है और क्यों kangana ranaut को टारगेट किया जा रहा है। तो Mumbai पुलिस जिस तरीके से सरकार के इशारे पर लगातार उन लोगों पर कार्रवाई कर रही है जो सरकार की आलोचना कर रहे हैं या बॉलीवुड के खिलाफ कोई बात कर रहा है, बॉलीवुड जो मोटा पैसा खर्च करके किस तरीके से उन लोगों को टारगेट कराया जा रहा है जो बॉलीवुड के खिलाफ या सरकार के खिलाफ कुछ भी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो गठजोड़ है वो Maharashtra सरकार का और बॉलीवुड के उन लोगों का जो ड्रग्स माफिया और मूवी माफिया, आपने देखा किस तरीके का प्रोटेक्शन रिया चक्रवर्ती को दिया जाता है, वो भी आरोपी हैं और उन्हें किस तरीके से जमानत भी मिल जाती है। और उसके बाद Mumbai में जो Maharashtra सरकार है वो रिया चक्रवर्ती के साथ खड़ी होती है, सुप्रीम कोर्ट में भी वो सीबीआई के खिलाफ खड़ी होती है और ये कहती है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में सीबीआई जांच नहीं होनी चाहिए। ड्रग्स माफिया और मूवी माफिया को समर्थन दे रही है क्योंकि आज तक Mumbai पुलिस ने एक भी कार्रवाई उन लोगों के खिलाफ नहीं की है, बल्कि पत्रकारों के साथ आतंकियों से सलूक किया जा रहा है। kangana ranaut का ऑफिस इसीलिए तोड़ दिया जाता है क्योंकि सरकार की वो आलोचना करती हैं और उसके बाद संजय राउत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, किस तरीके से कुणाल कामरा के साथ बैठकर मजाक उड़ाया जाता है। रिपब्लिक टीवी की तरफ जेसीबी ले जाई जाती है। आप अगर देखें तो किस तरीके से kangana ranaut और रिपब्लिक टीवी पर नजरें गड़ाकर Maharashtra सरकार बैठी हुई है। संजय राउत किस तरीके से रिपब्लिक टीवी को भी वो तोड़ना चाहते हैं क्योंकि वो Mumbai में है, लेकिन उनको ये बात समझ में आनी चाहिए कि kangana ranaut का ऑफिस तोड़ा उसके बाद उनको जुर्माना भी देना पड़ेगा और इसके साथ ही जो वकीलों पर पैसा बर्बाद कर रहे हैं वो जनता के टैक्स का पैसा है। दूसरी बात, अगर रिपब्लिक भारत के खिलाफ जो 10 लाख में वकील हायर किया है उन्होंने कपिल सिब्बल, एक तो उनकी फीस दे रहे हैं और अगर कुछ भी क्षति रिपब्लिक टीवी या फिर किसी को नुकसान पहुंचाया जाता है इनके तरफ से तो उसकी भरपाई इनको करनी पड़ेगी और वो भी जनता के टैक्स का पैसा ये लगाएंगे, टैक्स के पैसे से ही वो भरपाई करेंगे। तो जनता इसको लेकर आक्रोशित है और ये कह रही है कि इनको सरकार चलाना नहीं आता, इसीलिए Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए और जल्द से जल्द Uddhav Thackeray और Sonia Gandhi, शरद पवार को सबक सिखाया जाए, क्योंकि ये जिस तरीके से फैसले ले रहे हैं Sonia Gandhi को खुश करने के लिए, राहुल गांधी को लेकर कई टिप्पणी kangana ranaut ने की है। इसी के साथ उन लोगों पर भी kangana ranaut हमलावर रही हैं जो सीए के प्रोटेस्ट के खिलाफ थे और आपने देखा कि सीए में किस तरीके से बढ़ चढ़ कर Congress ने हिस्सा लिया था और किस तरीके से उन लोगों ने सड़कों पर आगजनी करवाई थी। उसमें कई सारे पार्षद और नेता के नाम भी सामने आए जो Congress के थे। तो इन सब के चलते Congress Kangana Ranaut को टारगेट करने के लिए, रिपब्लिक भारत को टारगेट करने के लिए, अर्णब गोस्वामी को टारगेट करने के लिए Mumbai पुलिस का इस्तेमाल कर रही है और Mumbai पुलिस लगातार वही कर रही है जो सरकार का इशारा उसे मिल रहा है। इसीलिए तीसरी बार kangana ranaut को नोटिस भेजा गया है और जल्द से जल्द पेश होने के लिए बुलाया गया है। अब ये देखते हैं कि kangana ranaut इस पर क्या टिप्पणी करती है और Mumbai पुलिस जिस तरीके से उन्हें परेशान कर रही है, आखिर kangana ranaut Mumbai पहुंचने के बाद क्या स्टेप इसमें उठाती हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें तो इससे पहले kangana ranaut ने ये कहा था कि आप लोगों को kangana बहुत याद आती हैं, तो काका काका kangana बहुत जल्द Mumbai आने वाले हैं। ये तंज उन्होंने कसा था और साथ ही बॉलीवुड का जो गठजोड़ है वो भी दिखाया था, क्योंकि शाहरुख खान की एक फिल्म आई थी जिसमें वो हकलाते थे और इसीलिए kangana ranaut ने काका काका kangana कहा है। तो यानी कि kangana ranaut ने एक ही ट्वीट से दोनों पर वार किया था, Maharashtra सरकार पर भी और बॉलीवुड के गैंग पर भी। और जिन्होंने शिकायत की है, आपने देखा कि दोनों का जिक्र किया गया है। एक तरफ तो kangana ranaut दोनों समुदायों में आपस में दोनों को लड़ाना चाहती हैं, इस तरीके से वो ट्वीट करती हैं। Rangoli chaldel की भी बात यही की गई है उनके बारे में भी, और साथ में ये भी बताया गया है कि बॉलीवुड को वो बदनाम कर रही है। मतलब बॉलीवुड की अगर सच्चाई कोई बताएगा, वहाँ पर नेपोटिज्म है, फेवरेटिज्म है, अगर कोई उस पर आवाज़ उठाएगा तो उसका मुंह बंद कराने के लिए इस तरीके से उसे डराया धमकाया जाएगा। कोई भी अगर महेश भट्ट हो या तमाम बड़े-बड़े जो कलाकार हैं, जो बड़ी हस्तियाँ हैं, उनके बारे में अगर कोई भी आवाज़ उठाता है तो उस, तो उसको इस तरीके से दबा दी जाती है। और इसीलिए जनता ऐसे लोगों के फिल्मों का, ऐसे लोगों के शोज़ का, ऐसे लोगों के सीरीज़ का बहिष्कार कर रही है। और Maharashtra सरकार का क्या हाल होने वाला है ये तो आने वाले दिनों में शिवसेना भी देखेगी और Congress तो पूरे देश में देख ही रही है। तो इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।